हेलो दोस्तों, UPSC hindi के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आप सभी का स्वागत है। हम यहाँ पर UPSC hindi द्वारा चलाए गए यूपीएससी पेपर की टेस्ट सीरीज के सिक्स्थ टेस्ट को हम डिस्कस करने वाले हैं। ये सिक्स्थ टेस्ट का लास्ट पार्ट होगा जिसमें हम 75 से लेकर 100 तक के क्वेश्चन को डिस्कस करेंगे। तो चलिए अपना डिस्कशन स्टार्ट करते हैं अपने सबसे पहले क्वेश्चन से, जो कि जीडीआई यानी कि जेंडर डेवलपमेंट इंडेक्स और या फिर लैंगिक विकास सूचकांक के विषय में है। तो दोनों ही स्टेटमेंट हम देखते हैं। पहला स्टेटमेंट बोल रहा है कि ये जो जीडीआई है उन्हीं संकेतकों का उपयोग करता है जिसका उपयोग मानव विकास सूचकांक करता है, यानी कि एचडीआई आप जानते हैं ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स है, काफी फेमस इंडेक्स है यूएनडीपी की। तो पहला स्टेटमेंट बोला है कि उसके दोनों जो उसमें जो इंडिकेटर यूज होते हैं एचडीआई में, वही सेम इंडिकेटर यूज किए जाते हैं इसके अंतर्गत। तो इसका पहला स्टेटमेंट तो बिल्कुल सही है। यदि हम एचडीआई की बात करें तो उसके लिए हम मैं एक शॉर्ट फॉर्म आपको बताऊंगी जिसे शॉर्ट में कहते हैं हेल। ठीक है, अब इसको ऐसे याद करिएगा कि अगर किसी कंट्री का एचडीआई यानी कि ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स बहुत खराब होगा तो उनके लोगों की लाइफ हेल हो जाएगी। मतलब इस पर, मतलब ये लास्ट वाला एल जो है वो साइलेंट है। ठीक है, तो एच से क्या है, हेल्थ है। ठीक है, ई से हो गया एजुकेशन या फिर नॉलेज, और एल से हो गया लिविंग स्टैंडर्ड। ठीक है, तो ये बात हो गई एचडीआई के इंडेक्स और जीडीआई। तो पहला स्टेटमेंट सही है, दोनों चीज़ों का यूज़ किया जाता है इसमें। ये तीनों जो इसके एचडीआई के ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स के जो इंडिकेटर है वही सेम जीडीआई में भी यूज़ किए जाते हैं। तीसरा, लैंगिक विकास सूचकांक पुरुषों एवं महिलाओं के लिए एचडीआई की गणना का अनुपात है। बिल्कुल सही बात। देखिए ये जो जीडीआई है ना, ये मेनली जो मैन है, मेल्स है और फीमेल है, इन दोनों के रेशियो में जो एचडीआई है उसको उसका आंकलन करता है। ठीक है, तो इसके दोनों स्टेटमेंट सही हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा सी वन एंड टू। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो प्रधानमंत्री जन औषधि परियोजना के विषय में है। ठीक है, तो ये जो स्कीम है इसके बारे, इस स्कीम के बारे में मैं थोड़ा आपको बताना चाहूंगी। ये स्कीम जो 2008 में आई थी, ठीक है, 2008 में आई थी डिपार्टमेंट ऑफ फार्मास्यूटिकल, ठीक है, और ministry of chemical and fertiliser, ठीक है, तो इस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आती है, ये आपको ध्यान रखना है। ये जैसे आप पढ़ते होंगे तो आपको लगता होगा कि मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ के अंदर आ सकती है, ठीक है, तो लेकिन ऐसा नहीं है। मिनिस्ट्री ऑफ हेल्थ यानी कि स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण मंत्रालय की एक पहल नहीं है, बल्कि ये ministry of chemical and fertiliser की है। तो पहला स्टेटमेंट हमारा गलत हो जाएगा। फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट बोल रहा है गैर सरकारी संगठन यानी कि एनजीओज और जन सामान्य जेनेरिक दवाओं के विक्रय हेतु जन औषधि स्टोर खोलने के लिए आवेदन कर सकता है। हाँ जी, बिल्कुल सही बात है। देखिए ये जो जन औषधि केंद्र है, आप देखते होंगे इसके आउटलेट आपके एरियाज में मिल काफ़ी दिखते होंगे। तो यहाँ पे जेनेरिक मेडिसिन होती है। जेनेरिक मेडिसिन आप देखते जो यदि मेडिसिन आप नॉर्मल किसी जन औषधि केंद्र नहीं है, अगर किसी नॉर्मल मेडिकल स्टोर है वहाँ पे जाएंगे तो आपको जो अलग-अलग कंपनीज की जो मेडिसिन्स होती हैं तो काफ़ी महंगी होती हैं। तो इसके थ्रू अफोर्डेबल गवर्नमेंट ने कि हर एक तबके को हमारे जो समाज में है सबको एक्सेस हो पाए, अफोर्डेबल, अफोर्डेबल हो पाए, ठीक है। तो ये मेन पर्पस है इस स्कीम का। इसका जो प्राइस होता है वो लगभग सत्तर परसेंट से कम होता है in comparison to normal medicine जो किसी अलग-अलग कंपनीज की होती हैं। तो जेनेरिक मेडिसिन आप जानते हैं कि सेम सॉल्ट के दूसरी ब्रांडिंग की जो मेडिसिन बनाई जाती हैं उसके जो इंग्रेडिएंट होंगे काइंड ऑफ वो सब सेम होंगे, ठीक है। जो नॉर्मल मेडिसिन होगी बस उसकी जो कंपनी है वो डिफरेंट होगी, तो जेनरिक मेडिसिन। तो ये सेकंड वाला भी बिल्कुल सही है कि यदि कोई भी ऑर्गेनाइजेशन है, चाहे वो एनजीओ हो, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट या की कोई ऑर्गेनाइजेशन हो, कोई ट्रस्ट हो, प्राइवेट हॉस्पिटल हो, चैरिटेबल इंस्टीट्यूशन हो, डॉक्टर हो, अनएम्प्लॉयड फार्मासिस्ट हो, ठीक है, तो वो सब एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए इसके अंतर्गत पीएम बीजेपी योजना। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। तो इसका जो आंसर है हो जाएगा सेकंड, क्योंकि पहला स्टेटमेंट हमारा रॉन्ग हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो बोल रहा है निम्नलिखित में से किसी ग्राम उद्योग नहीं माना जाता है, ठीक है। तो ग्राम उद्योग क्या हो गया, आप जानते हैं कि जो रूरल एरियाज में जो इंडस्ट्री, विलेज इंडस्ट्रीज होती हैं उनको बोलते हैं ग्राम उद्योग। तो इसमें आप देखेंगे जूट, जूट तो बिल्कुल है, ये रूरल एरिया में विलेजेस में इसका ये जो है इसकी इंडस्ट्रीज होती हैं। फिर बी कीपिंग यानी कि मधुमक्खी पालन, फिर ताड़ गुड़ यानी कि पाम का जो ट्री होता है आप उससे जो गुड़ बनाते हैं यानी कि उससे जो शुगर बनती है उससे, तो वो भी जो है इंडस, विलेज इंडस्ट्री में काउंट होता है। तो लास्ट बोल रहा है फर्टिलाइजर, तो फर्टिलाइजर बिल्कुल सही बात है, ये फोर्थ हमारा आंसर होगा कि फर्टिलाइजर को है ना विलेज इंडस्ट्री नहीं कहते हैं, ठीक है। तो इसका जो आंसर हो गया डी है। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आएंगे जो बोल रहा है कि पावर्टी एंड अनब्रिटिश रूल पुस्तक के लेखक कौन थे? तो मुझे लगता है इसको आप सब जानते होंगे, हमारे फेवरेट दादा भाई नेहरू जी, जो कि grand old man of India भी कहा जाता था इनको, ठीक है। और इन्होंने ये बुक पब्लिश की थी 1901 में। तो इसका क्या पर्पस था, एक तरह से इन्होंने कैलकुलेट किया था कि उस वक्त जो ब्रिटिश रूल था उसकी वजह से इंडिया को क्या-क्या दिक्कत हुई थी। एक तरह से इनकी बुक ने एक काम किया था कि जो मॉडरेट के जो लीडर थे, बाकी जो उस वक्त के जो इंडियन लोग थे, तो उनकी आंखें खोलने में मदद की थी कि ब्रिटिशर्स का रूल कितना ज़्यादा हमारे लिए खतरनाक रह चुका है, किस तरह से हमारी जो इंडस्ट्रीज़ हैं, हमारा जो इंडियन जो भी चीज़ें हैं उनको कितनी नुकसान पहुंची हैं ब्रिटिशर्स के रूल की वजह से। तो ये चीज़ें उसमें मेंशन थी, ठीक है। ड्रेन ऑफ वेल्थ जो है वो सब इसमें दिखाया गया है इस बुक में। तो ये काफ़ी फेमस बुक है और इसका आंसर हो जाएगा बी। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जो बोल रहा है निम्नलिखित में से कौन सा पद बायो प्रोस्पेक्टिंग का सबसे अच्छा वर्णन है? बायो प्रोस्पेक्टिंग, ठीक है। तो ये बायो प्रोस्पेक्टिंग क्या है? तो चलिए पहला स्टेटमेंट बोल रहा है जैविक संसाधनों के वाणिज्यिक शोषण की एक अनैतिक पद्धति। सेकंड, एक प्रक्रिया जिसमें कृषि विज्ञान पद्धति द्वारा खाद्य फसलों का पोषण गुणवत्ता से सुधार किया जाता है। तीसरा, जैविक संसाधनों से प्राप्त वाणिज्यिक रूप से उपयोगी उत्पादों के लिए एक व्यवस्थित खोज, ठीक है। फिर लास्ट बोल रहा है जीव जंतुओं द्वारा पदार्थों का संश्लेषण। तो देखिए बायो प्रोस्पेक्टिंग क्या होता है कि एक सिस्टमैटिक रिसर्च किया जाता है कोई भी बायोलॉजिकल रिसोर्स, यानी कि कोई भी ऐसी फसल, कोई भी ऐसी जैविक संसाधन, ठीक है, जो हमें अपनी एनवायरनमेंट से मिलते हैं, तो उनको किस तरह से कॉमर्शियली यूज किया जा सके, ठीक है। तो मेन पर्पस इसका यही होता है कि सिस्टमैटिक रिसर्च की जाती है बायो प्रोस्पेक्टिंग के अंतर्गत कि कोई भी अगर इंडस्ट्री हमको लगानी है, या चाहे वो एग्रीकल्चर से रिलेटेड हो, चाहे वो कॉस्मेटिक से रिलेटेड हो, फार्मास्यूटिकल से रिलेटेड हो, दवाओं से रिलेटेड, तो उसको बनाने के लिए उसको आ, उसको जो इंडस्ट्री है उसको ग्रो करने के लिए हम किस तरह से सस्टेने सस्टेनेबल उसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है, हमारे एनवायरनमेंट को। तो मेन इसका पर्पस यही होता है बायो प्रोस्पेक्टिंग। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जो बोल रहा है निम्नलिखित कारकों में से कौन से मृदा निर्माण को नियंत्रित करते हैं? तो आप जानते हैं सॉइल फॉर्मेशन के लिए कौन-कौन से फैक्टर हैं, तो आप जानते हैं कहीं भी रीजन की अगर कोई सॉइल होती है, मिट्टी होती है, मृदा, वो कैसे बनती है, मेनली तो बहुत ज़्यादा इन्वायरमेंटल फैक्टर होते हैं। इन्वायरमेंटल फैक्टर जैसे कि आप जानते हैं कि जो बारिश होती है तो उसकी वजह से जो भी पहाड़ होते हैं या फिर कोई भी प्लेट्यू हो गया, तो उस बारिश से वो रीजन जो है वेदरिंग होती है वहाँ पे, ठीक है, अपरदन होता है, तो पत्थर छोटे-छोटे पीसेस में कन्वर्ट होके ये बनाता है। तो ये केमिकली भी हो सकता है कि केमिकल जो है डिटोरिएशन भी हो सकता है, फिजिकल भी हो सकता है, फिजिकल यानी कि आपके फोर्स के थ्रू हो रहा है। तो ये बहुत सारे कारण होते हैं, तो इसमें से हमको बताने हैं कौन से हैं। तो पहला बोल रहा है मूल पदार्थ, तो बिल्कुल सही बात है, बेसिक सब्सटेंस जो होगा, बेसिक सब्सटेंस यानी कि जो रॉक जिससे बनी है, ठीक है, तो वो तो बिल्कुल डिपेंड करता है कि रॉक कैसी होगी, तो किस चीज़ से बनी है, पहले तो ये चीज़ हो गया। दूसरा बोला स्थलीकरण यानी कि टोपोग्राफी, ठीक है, पहाड़ी इलाका है हमारा, प्लेन इलाका है, वहाँ पे रिवर्स बह रही हैं, जैसे कि आप जानते हैं हमारे इंडियन का जो प्लेन रीजन, जो गंगा ब्रह्मपुत्रा वाला प्लेन है, तो वहाँ की टोपोग्राफी जो है, रिवर सिस्टम वहाँ पे है, तो वो सब कारण है उसको मृदा के बनाने में, निर्माण में, ठीक है। फिर तीसरा बोला जलवायु, बिल्कुल सही बात है, एनवायरनमेंट। फिर जैविक गतिविधियाँ, सही है। फिर लास्ट समय, सही बात है, समय के साथ ही ये सब होता है कि विद द टाइम जो है कितना उस पर डिटोरेशन हुआ है, कैसे कौन कौन से फैक्टर उस पर काम किए हैं, तो टाइम के साथ ये भी डिपेंड करता है। तो बिल्कुल सही बात है, इसके जितने भी फैक्टर हैं वो सारे के सारे सही हैं। इसका आंसर हो जाएगा डी। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे जो डिजिटल बैंक से रिलेटेड है, ठीक है। तो डिजिटल बैंकिंग से रिलेटेड कोई स्टेटमेंट है। पहला बोल रहा है इसने बैंकिंग विनियम विनियमन अधिनियम 1949 में परिभाषित किया जाएगा, यानी कि जो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट है 1949 उसमें इसको डिफाइन किया गया है डिजिटल बैंक, ठीक है। तो ये बिल्कुल सही बात है। देखिए अभी ये न्यूज़ में इसलिए इसलिए रहा है डिजिटल बैंक, अभी रिसेंटली नीति आयोग की एक रिपोर्ट रिलीज की गई है, a proposal for licensing and regulatory regime of India, ठीक है। तो इसी के अंतर्गत इसमें डिजिटल बैंक को डिफाइन किया गया है कि क्या है। तो ये पहले तो बैंकिंग रेगुलेशन एक्ट के अंतर्गत आते हैं, और दूसरा है इसका अपना तुलन पत्र और कानूनी अस्तित्व होता है, यानी कि इनका खुद का अपनी जो बैलेंस शीट होती है और लीगल एंटिटी। बिल्कुल सही बात है, आप कोई भी बैंक है, चाहे वो डिजिटल हो चाहे वो नॉन डिजिटल हो, ठीक है, तो उसके लिए आपको प्रॉपर लीगल एंटिटी, तो आपको कानूनी जो चीज़ें हैं उसको फॉलो करनी ही पड़ेंगी, ठीक है। तो ये तो बिल्कुल सही बात है, यदि इसके अंतर्गत आता है तो ये लीगल एंटिटी भी होगा, तो बिल्कुल सही बात, पहला दूसरा सही है। फिर तीसरा बोला है यह मौजूदा वाणिज्यिक बैंकों के समान विवेकपूर्ण और चल निधि मानदंडों के अधीन नहीं है, ठीक है। देखिए ऐसा नहीं है, जब वो ऑलरेडी आ रहा है किसी इस एक्ट के अंतर्गत और इस एक्ट में आप जानते हैं प्रोविजन है कि जो लिक्विडिटी नॉर्म है किसी भी बैंक के, जैसे कि सीआरआर हो गया, एसएलआर हो गया, तो ये सब चीज़ों को फॉलो करना बहुत ही नेसेसरी है किसी भी बैंक के लिए। तो ये बोला नहीं है तो ये गलत है, ऐसा नहीं है। तो ये तीसरा हमारा गलत होगा और गलत होते ही हमें आंसर मिल जाएगा, क्या मिलेगा, वन एंड टू। ठीक है, तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जो बोल रहा है निम्नलिखित में से किसे जुलाई 2022 में श्रीलंका के नए प्रधानमंत्री के रूप में नियुक्त किया गया है। तो आप जानते हैं ये तो काफी चर्चा में रहे हैं। जुलाई में 2022 में दिनेश गोवर्धने, गुणवर्धने, ठीक है, जो भी प्रोनाउंसिएशन इनका होगा, तो इन ये अभी जो है जब अभी श्रीलंका में क्राइसिस रहा, इकोनॉमिक क्राइसिस इतना तगड़ा चल रहा था, तो उसी टाइम पे उनकी जो नए प्राइम, नए जो उनके पीएम है उनको सेलेक्ट किया गया था, तो ये थे दिनेश गोवर्धने। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जो बोल रहा है निम्नलिखित में से किसे जुलाई 2022 में international association of ports and harbour के रूप में नियुक्त किया गया है। तो ये भी रटने वाला क्वेश्चन है, वो इसमें कुछ बताने वाला नहीं है। तो ये बी है इसका आंसर, एन्नारासु करुनेसन। ठीक है, फिर अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो गोल से रिलेटेड है। ठीक है, तो ये गोल क्या है? तो गोल का फुल फॉर्म है going online as a leader. तो ये एक जो है स्कीम है, एक पायलट प्रोजेक्ट है, जिसको अभी मई, अभी नहीं मतलब हो गया काफी दो साल, बीस बाईस में मई में इसको ऑर्गेनाइज किया गया था, इसको स्टार्ट किया गया था। और इसको किसने जो है स्टार्ट किया है इसको, तो ये हमारी आप सबके पास अकाउंट होगा फेसबुक का, तो जिसका अभी नाम हो गया है मेटा। तो इन्होंने फुली फंड किया है इस प्रोजेक्ट को। और इसका मेन पर्पस क्या है कि जो इंडियन यूथ हैं, जो युवा हैं, और साथ ही साथ जो ट्राइबल वुमेन हैं, ठीक है, उन सबको डिजिटल लिटरेसी यानी कि डिजिटल सशक्तिकरण कराना है, ताकि उनके अंदर भी जो कैसे टेक्नोलॉजी को यूज़ करना है, क्या करना है अपने फ़ायदे के लिए, एम्प्लॉयमेंट के लिए, अलग-अलग चीज़ों के लिए, तो उनका बस मेन काम है उनको सिखाना ये, ठीक है, ट्राइबल एरियाज़ में। तो ये इसका पहला आंसर, पहला स्टेटमेंट बोल रहा है गोल का पूरा नाम going online is leaders as leaders, ठीक है, तो ये बिल्कुल सही है। फिर दूसरा बोला है इसका उद्देश्य प्रशिक्षण और प्रशिक्षु की अवधारणा के माध्यम से आदिवासी युवाओं और महिलाओं का डिजिटल सशक्तिकरण करना है, तो बिल्कुल सही बात है, अभी मैंने आपको बताया। फिर तीसरा बोल रहा है यह कार्यक्रम पूरी तरह भारत सरकार द्वारा वित्त वित्त पोषण वित्त पोषित है, यानी कि फुल्ली फंडेड है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया। तो ऐसा नहीं है, मैंने आपको बताया इसको फुल्ली फंड कौन कर रहा है, फेसबुक यानी कि मेटा। फिर लास्ट बोला है यह कार्यक्रम का दूसरा चरण आदिवासी समुदाय के सभी लोगों के लिए खुला रहेगा। बिल्कुल सही बात है। इसका आंसर हो जाएगा वन, टू एंड फोर यानी कि सी। तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो बोल रहा है आईसीसी की पुष्टि की है कि भारत वन आईसीसी महिला ओडीआई यानी कि वुमेन जो है वनडे इंटरनेशनल विश्व कप की मेजबानी करेगा और किस साल करेगा, तो आप जानते होंगे बीस पच्चीस में, आज से दो साल बाद जो है ये ओडीआई का जो वर्ल्ड कप होगा वुमेन का, तो ये इंडिया होस्ट करने वाला है। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आते हैं जो कि ब्लू डॉट पहल पे बेस्ड है। ठीक है, तो ये ब्लू डॉट इनिशिएटिव है क्या विद रेफरेंस टू, तो पहला स्टेटमेंट बोला यह विशेष रूप से अटलांटिक क्षेत्र पर ध्यान केंद्रित करेगा। तीसरा, यह बुनियादी ढांचा परियोजना के लिए कम ब्याज दर पर सार्वजनिक धन या ऋण की पेशकश करेगा। देखिए ये जो ब्लू डॉट है इनिशिएटिव, ये काफ़ी न्यूज़ में रहा है, अभी तो नहीं लेकिन कुछ समय पहले था। तो ये क्यों था? मेन इसका जो इनिशिएटिव है ये स्टार्ट किया गया है यूएस के द्वारा और साथ ही साथ उसमें जापान और ऑस्ट्रेलिया भी हैं। तो आप जानते होंगे, आपने सबने ने नाम सुना होगा जो बीआरआई यानी कि चाइना का बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव है, जो कि हमारे आसपास के रीजन में चाइना के जितने भी अलोंग नेबरिंग कंट्री हैं उसमें इंफ्रास्ट्रक्चरल डेवलपमेंट कर रहा है। तो एक तरह से इस रीजन में जो अपनी डोमिनेंस बढ़ा रहा है चाइना, तो एक उसको काउंटर करने के लिए, देखिए आसपास के जो रीजन है वो कंट्रीज हैं वो बहुत ही डेवलप्ड कंट्रीज नहीं है, either they are developing nation और they are least developed countries. तो उनको कहीं ना कहीं से बड़ी कंट्रीज से असिस्टेंस की ज़रूरत है। तो इसको देखते हुए चाइना ने तो अपना फ़ायदा निकालने के लिए स्टार्ट कर दिया था अपना बीआरआई। तो अब नया एक इनिशिएटिव जो ब्लू डॉट है ये यूएसए, जापान और ऑस्ट्रेलिया कंट्रीज, इन कंट्रीज ने स्टार्ट किया है। तो ये भी सेम तरह से इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट कराएंगे इस रीजन में। कौन सा रीजन? हमारा जो साउथ पैसिफिक वाला जो रीजन है, तो वहाँ पे इसका डेवलपमेंट होगा। ठीक है, तो इसका जो आंसर पहला है ये भी गलत हो गया और सेकंड वाला भी, ये दोनों गलत हो गया। तो इसका आंसर हो जाएगा D, neither one nor two. ठीक है, तो चलिए अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
जो बोला है हाल ही में वयस्कों को वायरस से बचने के लिए यूरोपियन मेडिसिन एजेंसी द्वारा मंकी पॉक्स वैक्सीन की मंजूरी दी गई है, इस वैक्सीन का क्या नाम है? तो इसका नाम मैं बता दूं, I am van x. ठीक है, ये अभी इसको एक डेनिश बायोटेक्नोलॉजी कंपनी है बवेरियन नॉर्डिक, ठीक है, तो उन्होंने बताया है कि अभी यूरोपियन कमीशन ने अप्रूव कर दिया है इस वैक्सीन को, किसके लिए? मंकी पॉक्स के लिए। मेनली ये एडल्ट के लिए बनाई गई है। अभी ग्लोबली आपने सुना होगा मंकी पॉक्स के जो केसेस हैं वो इंडिया में भी काफ़ी दिखाई दिए थे। ग्लोबली अराउंड सोलह हज़ार के अराउंड केसेस इसके दिखाई दिए गए हैं पचहत्तर कंट्रीज में। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जो बोला है भारतीय नौसेना एयर स्क्वाड्रन 324 के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला बोल रहा है यह केस्ट्रल नाम, इसे केस्ट्रल नाम दिया गया है, ठीक है, बिल्कुल सही बात है। यह आयातिक उन्नत हल्के हेलीकॉप्टर का उपयोग करने वाला पश्चिमी समुद्र तट का पहला नौसेना स्क्वाड्रन है। नहीं, ये पहला नौसेना स्क्वाड्रन नहीं है, तो इसका जो दूसरा स्टेटमेंट है ये गलत है। फिर वही तीसरा बोल रहा है यह A L H M K three helicopter के से सुसज्जित है जिसमें अत्याधुनिक उपकरण लगे हुए होंगे। ठीक है, तो ये बिल्कुल सही बात है, इसका तीसरा वाला भी स्टेटमेंट सही है, तो इसका आंसर हो जाएगा वन एंड थ्री। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं हम लोग, जो भारतीय खनिज पुरस्कार निम्नलिखित में से किस श्रेणी में दिए जाते हैं, तो वो हमें देखना है। तो आपको इससे ही समझ में आ गया खनिज पुरस्कार है तो माइनिंग से ही रिलेटेड होगा, माइनिंग से रिलेटेड ही चीज़ों में दिया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा खनन, माइनिंग। ठीक है, तो आप इतना बस जानिए कि मिनिस्ट्री ऑफ माइन जो है इसको जो अभी सिक्स्थ नेशनल कॉन्फ्रेंस हुई थी माइन एंड मिनरल की, उसने ऑर्गेनाइज किया था। ये जब आज़ादी का अमृत महोत्सव हुआ है न्यू दिल्ली में, तो उस टाइम पे इस को ऑर्गेनाइज कराया गया था। और खनन के क्षेत्र में जैसे कोई भी ऐसी ऑर्गेनाइजेशन है जो कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट कर रही है, ठीक है, तो ऐसी कंपनीज को ये पुरस्कार दिया जा रहा है। तो 89 का आंसर हो गया ए। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जो बोल रहा है स्पेन में इकतालीसवां विला डी बेनास्क इंटरनेशनल शतरंज ओपन टूर्नामेंट किसने जीता है? तो ये इंडियन जो ग्रैंड मास्टर हैं अरविंद चिदम्बरम, ठीक है, वो करीब फोर्टी फर्स्ट जो है विनर बने हैं ये इंटरनेशनल जो चेस ओपन हुआ था अभी, ठीक है। ये कहाँ पे हुआ था? स्पेन में हुआ था, स्पेन के बेनास्क जगह पे 16 जुलाई को। इसका आंसर हो गया डी। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो बोल रहा है निम्नलिखित उत्पादों पर विचार कीजिए। तो उपयुक्त में से किन उत्पाद उत्पादकों में दुर्लभ खनिज का उपयोग किया गया है? ठीक है, तो इसमें से कौन से उत्पाद है जिनका दुर्लभ खनिज का उपयोग किया जाता है, यानी कि जो रेयर अर्थ मेटल होते हैं। तो आप जानते हैं रेयर अर्थ मेटल जो है इनका इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस में सेमीकंडक्टर जो इक्विप्ड डिवाइसेस होते हैं, ठीक है, जैसे कि जेट हो गया, ड्रोन हो गया, तो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री में इसका बहुत ही ज़्यादा यूज होता है रेयर अर्थ मेटल्स का। और मेनली ये कहाँ पे पाए जाते हैं, एक चीज़ आप ध्यान रखिएगा कि ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं रेयर अर्थ मेटल्स। तो इसका आंसर हो गया ये पहला जो है इलेक्ट्रॉनिक वाहन बिल्कुल सही है। दूसरा बोला है सोलर पैनल, हाँ जी सोलर पैनल में भी यूज होता है, ड्रोन में भी यूज होता है, रेडियो सेट में भी यूज होता है इसका। इलेक्ट्रिक व्हीकल जो बनाए जाते हैं आजकल उसकी जो बैटरी बनती है और जो कंप्यूटर्स की बैटरी होती है, तो इन सब में रेयर अर्थ मेटल यूज होता है। तो इसका आंसर हो जाएगा डी 1 2 3 4। फिर नाइन्टी सेकेंड क्वेश्चन है, जुलाई 22 में राजीव गांधी कैंसर संस्थान और अनुसंधान केंद्र में पहली बार made in India surgical robotic system स्थापित किया गया है। सर्जिकल रोबोटिक सिस्टम को क्या कहा जाता है? तो हमें नाम बताना है इसका। तो ये एसएसआई मिंत्रा के नाम से, मिंत्रा नहीं मंत्रा, ठीक है, तो इसका आंसर हो गया ए। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम आएंगे जो बोल रहा है जुलाई 2022 में फिट, fintech startup one card hundred million dollar की फंडिंग के बाद भारत का यूनिकॉर्न बन गया है। तो इसका नाम है, ये जो वन जीरो फोर्थ यूनिकॉर्न बनी है, ठीक है, फिनटेक स्टार्टअप है कौन सी, वन कार्ड, ओके। तो ये भी रटने वाला क्वेश्चन है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। फिर नेक्स्ट, शंघाई सहयोग संगठन यानी कि एससीओ, शंघाई कोऑपरेशन ऑर्गेनाइजेशन, बहुत ही फेमस ऑर्गेनाइजेशन है, आई होप इसके बारे में आप जानते होंगे। तो उससे रिलेटेड ये अभी एक इवेंट था, उसमें जो कल्चरल एंड टूरिज्म कैपिटल यानी कि सांस्कृतिक और पर्यटन राजधानी किस शहर को घोषित किया गया है, तो इंडिया से हमारी वाराणसी है जिसको ये दर्जा दिया गया हुआ है, तो इसका आंसर हो जाएगा बी। अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो बोला है मिशन शक्ति के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है।
तो मिशन शक्ति के संदर्भ में अ, कुछ अगर पहला स्टेटमेंट बोला है या एक एकीकृत महिला सशक्तिकरण कार्यक्रम है, इसे 15वें वित्त आयोग के द्वारा लॉन्च किया गया था, बिल्कुल सही बात है। या वन स्टॉप सेंटर, महिला हेल्पलाइन, बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का कार्यक्रम का हिस्सा है। तो देखिए ये जो मिशन शक्ति है ये मेनली वुमेन एम्पावरमेंट से रिलेटेड प्रोग्राम था, जिसको फिफ्टी फिफ्टींथ फाइनेंस कमीशन जो कि 2021 से 22 और 2025 से 26 के बीच में था, उसमें इसको लॉन्च किया गया था मिशन शक्ति में। तो इसका मेन पर्पस है कि वुमेन को प्रोटेक्ट कराना, ठीक है। आपने वन स्टॉप सेंटर सुना होगा जो कि वुमेन को हेल्पलाइन मतलब हेल्प प्रोवाइड कराता है कि जितनी भी उनकी दिक्कतें हैं एक जगह पे एड्रेस की जाती हैं, चाहे वो किसी भी चीज़ से रिलेटेड उनकी प्रॉब्लम है, आप रीच कर सकते हो, ठीक है। और दूसरा वुमेन हेल्पलाइन आप जानते ही होंगे। तीसरा है बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ठीक है। तो इसका आंसर हो जाएगा 1, 2 एंड 3। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, जो राटचनोक इंटानॉन में 2022 मलेशिया ओपन बैडमिंटन टूर्नामेंट में महिला एकल का खिताब जीता है वह कौन है? तो इसका आंसर भी रटने वाला ही है, थाईलैंड। देखिए अभी 2022 का जो मलेशिया ओपन हुआ था तो उसके जो विनर्स रहे हैं, यदि मेन सिंगल की बात करें तो विक्टर, विक्टर एक्सेल्सन, ठीक है, ये डेनमार्क से रहे हैं, इनका आप नाम एग्जैक्टली देख लीजिएगा, विक्टर हैं, विक्टर जी बस याद रखिए ये डेनमार्क के हैं। और वुमेन में तो आपकी ये हो गई थाईलैंड की रान राचनोक, राचनोक, ठीक है। थोड़ा सा मैं प्रोनाउंस अगर गलत कर रही हूँ तो I am sorry. फिर उसके बाद मेंस डबल है, तो मेंस डबल ये सब इतना नहीं इंपॉर्टेंट है, आप मेन और वुमेन याद रखिए। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है जो बोला निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 13 एक्सप्रेसवे वाला पहला राज्य बन गया है, देश का पहला राज्य बन गया है? तो उत्तर प्रदेश हमारा बन गया है, जहाँ पे 13 एक्सप्रेसवे अब बना दिए गए हैं। लेकिन इसके जो सारे एक्सप्रेसवे हैं वो अभी ऑपरेशनल नहीं है, केवल 6 को ऑपरेशनल किया गया है और बाकी 7 जो है अभी अंडर वर्किंग है, वो भी ऑपरेशनल हो जाएंगे जल्दी। बट टोटल 13 एक्सप्रेसवे बनाए जा चुके हैं जो कि करीब 3200 किलोमीटर के रेंज में फैले हुए हैं। फिर अपना नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जो I two U two, I two U two बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको या, याद रखिएगा। तो इसमें आई आई दो हैं और यू यू दो हैं, तो ये एक जो है 4 कंट्रियों का समूह है, तो इसमें एक आई जो है आपका इंडिया हो गया, ठीक है। अगर इंडिया नहीं होता तो ये इतना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं होता। तो पहला इंडिया हो गया, दूसरा इसराइल हो गया, फिर तो तीसरा हो गया यूएई और फिर यूएसए, ठीक है। तो इसको वेस्टर्न एश-, वेस्ट एशिया क्वाड कहा जा रहा है। तो आप जानते होंगे जो हमारा इंडिया वाला जो वेस्ट एशिया यानी कि जो एशियाई क्वाड है, तो उसमें कौन-कौन कंट्री है आप मुझे बताइए अगर आपको पता है।
ये वेस्ट एशियन क्वाड हो गया, तो इसमें ईरान नहीं है, भारत है, इसराइल है, यूके भी नहीं है, यूएई है और यूएसए है, ठीक है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सी 2356। फिर उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो बोल रहा है, सोनवर क्षेत्र के एक मंदिर में स्थित श्रीनगर में स्वामी रामानुजाचार्य की स्टैचू ऑफ पीस का अ-, अनावरण किया गया है। तो आप जानते हैं स्टैचू ऑफ पीस जो है ये अभी हमारे जो होम मिनिस्टर हैं अमित शाह जी ने इसको इनॉग्रेट किया था। इसको कराया गया है कहाँ पे? जम्मू कश्मीर के श्रीनगर में। ये डेडिकेटेड है, ये जो स्टैचू है ये स्वामी रामानुजाचार्य को डेडिकेटेड है, ठीक है। उस रीजन में आप जानते हैं कितनी इंसर्जेंसी रहती है हमारे जम्मू कश्मीर में, तो एक स्टैचू ऑफ पीस जो है पीस को रिप्रेजेंट करेगा, तो इसको अमित शाह जी ने इनॉग्रेट किया है, किया है यहाँ पे। तो इसका आंसर हो जाएगा सी। अपने लास्ट क्वेश्चन पे आते हैं जो बोला है, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य जल्द ही भारत में अपनी तरह का पहला स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक विधानसभा में लॉन्च किया, यानी कि राइट टू हेल्थ। तो हमारी जो राजस्थान है उन्होंने अभी जो है पहली बार ऐसा बिल इंट्रोड्यूस किया गया है असेंबली में, जो कि वो, अ, मतलब लोगों के राइट टू हेल्थ की बात करेगा। तो पहली बार इंडिया में ऐसा हो रहा है कि कोई स्टेट जो है इस पे बात कर रही है, ठीक है, राइट टू हेल्थ की। तो इसका आंसर हो जाएगा बी, राजस्थान। तो thank you so much for watching. हमारा ये डिस्कशन यहीं पे एंड होता है। जय हिंद, जय भारत।